वजन कम करने के लिए लोग जिम में घंटो पसीना बहाते और डाइट को फॉलो करते हैं लेकिन फिर भी कुछ लोग अपने टार्गेट को अचीव करने में महीनों लगा देते हैं लेकिन यदि आप कम समय में मोटाबे को छूमंतर करना चाहते हैं तो आप योगा कर सकते हैं अगर आप नियमित रूप से योगासन करते हैं तो आप फटाफट वजन कम कर सकते हैं इसके अलावा योग पेट पर जमी चरबी को भी कम करने में मदद करता है तेजी से पेट की चर्वी कम करने के लिए और वेट लॉस के लिए आप इन तीन बेश्ट योगासन को रोजाना कर सकते हैं इस मुद्रा को करते समय आपका शरीर नाव की तरह होना चाहिए ये आसन काफी आसान है बस इसे करने के लिए आपको संतूलन की जरूरत होती है इसे करने के लिए जमीन पर बैठें अपने पैरों को सीधा करें अपने पैरों को उपर उठाने की कोशिश करें इसी के साथ अपने हातों को फर्ष के समानांतर फैला कर वी सेप बनाएं इस पोच को दस से बीस सेगिंड तक बनाए रखें सबसे पहले एक समतल जगा पर लेट जाएं अब दोनों पैर के अंगूठों को एक साथ मिलाएं इसके बाद सांस लेकर खुद को सामानने कर ले अब लंबी सांस लेते हुए पैरों को उपर उठाएं अब कुछ देर तक पैर को यूही उपर रखें और धीरे धीरे सांस लें और छोड़ें तीस से गिन बाद गहरी सांस को छोड़ते हुए पैर वापस नीचे लाएं। इस तरह उतान पादासन का एक चक्र होता है। शुरू में दो से तीन चक्र करें और बाद में इस संख्या को बढ़ा लें। नमबर तीन पश्ची मोतानासन योग करने के लिए सबसे पहले दोनों पैरों को फैला कर जमीन पर बैठ जाएं। अब गहरी सांस लेते हुए शरीर को आगे की ओर जुकाएं। हाथों को पैरों के तलवे को और नाक को घुटनों से इस पर्स कराएं। कुछ देर तक इस इस इस्तिती में बने रहें और फिर पूर्वता स्तिती में आ जाएं। तो हमारे पास के लिए टीन इफेक्टिव आसन हैं जो सबसे हमारा effect पढ़ता है हमारी जो thigh muscles है जांगों पर पढ़ता है और जो बहुत pressure के साथ effect रहता है तो वो हमारी calories को burn करता है तो यह खासकर use होता है lower body fat को burn करने के लिए कि अगर जिसका lower body fat या thighs बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है उनका weight बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उसको कम करने के लिए यह ज्यादा effective है और दूसरा आसन हमारा है नौकासन नौकासन में पीट के बन लेटके और पैरों को 45 डिगरी उठा के और अपनी कमर को भी 45 डिगरी उठा के और जो balance है वह हमारे hips पे बना रहता है और जिससे हमारी जो core muscle है मतलब सामने वाली जो abdominal muscle है उस पे burn हो जाता है सारी calories और धीरे धीरे हम regular जब इसका अभ्यास करते हैं तो body का जो fat है weight है वो अपना भी maintain हो जाता है और बढ़ा हुआ है तो कम हो जाता है और तीसरा हमारा आसन है उत्तानपादासन उत्तानपादासन में भी हम पीट के बल लेटके और दोनों पैर सीधे रखत एरिया पे भी आएगा तो यह दोनों को एक साथ दोनों जगे का जो fat है वो burn करता है calories जैसे 20 पे pressure आएगा तो 20 की भी करेगा और हमारे core पे abdomen वाले एरिया पे pressure आएगा तो वहां का भी fat burn करेगा